Huskylens जो एक आर्टिफिशियली इंटेलिजेंट विजन सेंसर है, इसको यूज़ करते हुए हम ये Smart Dog House बनाते हैं। जब हमारा डॉग डॉग हाउस के अंदर होगा या कहीं और होगा तो जो डॉग हाउस का दरवाज़ा है वो बंद होगा, पर जैसे ही Huskylens डिटेक्ट करेगा कि डॉग पास आ रहा है तो वो डॉग हाउस का दरवाज़ा खोल देगा। और जब फिर डॉग अंदर चला जाएगा या अपने डॉग हाउस में नहीं होगा तो दरवाज़ा जो है वो बंद हो जाएगा। तो हम Microbit, Huskylens और सर्वो मोटर यूज़ करते हुए ये प्रोजेक्ट बनाना सीखते हैं। Huskylens एक आर्टिफिशियली इंटेलिजेंट विजन सेंसर है। machine learning के एल्गोरिदम्स को यूज़ करते हुए ये कई किस्म की चीज़ें रिकग्नाइज़ कर सकता है, जैसे face, ऑब्जेक्ट, line, colour और क्यूआर कोड। मैंने एक पहले वीडियो में Huskylens के फीचर्स को डिटेल में समझाया है। इस वीडियो में हम Huskylens के Object Recognition फीचर को यूज़ करेंगे। Huskylens 20 प्लस प्री ट्रेंड मॉडल्स के साथ आता है। तो अगर हम Huskylens को फॉर एग्जांपल अगर मैं ये हॉर्स दिखा रहा हूँ तो Huskylens उसको रिकग्नाइज़ कर पा रहा है कि ये एक हॉर्स है, ये पॉटेड प्लांट है, ये एक बॉटल है, ये शीप है, ये डॉग है, ये कैट है। अगर हम थोड़ा इसको और टेस्ट करें तो ये कैट को डिफरेंट पोजेज में भी रिकग्नाइज़ करता है। तो ये कैट है, ये कैट है, ये भी कैट है। इवन इन्वर्टेड कैट को थोड़ा प्रॉब्लम हो रही है, बट फिर भी रिकग्नाइज़ कर पा रहा है कि ये भी कैट है। और अगर मैं ये कैट और डॉग दोनों दिखा रहा हूँ तो यहाँ पर इसको ये डॉग को रिकग्नाइज़ करने में प्रॉब्लम हो रही है, क्योंकि कभी वो कह रहा है पर्सन है, कभी कह रहा है कि डॉग है, कभी कह रहा है बर्ड है, और ये कैट को तो नहीं रिकग्नाइज़ कर पा रहा है। एंड लाइकवाइज अगर मैं इसको ये टाइगर दिखा रहा हूँ तो वो उसको डॉग रिकग्नाइज़ कर रहा है। तो मेन समझने वाली बात यह है कि इट ऑल डिपेंड्स ऑन कि हमने Huskylens को कितना ट्रेन किया है एक पर्टिकुलर मॉडल रिकग्नाइज़ करने के लिए। तो जो हम डॉग हाउस का प्रोजेक्ट बना रहे हैं, हमें Huskylens को ट्रेन करना है कि वो इस पर्टिकुलर डॉग को रिकग्नाइज़ करे। तो इस पे फोकस करके मैं यहाँ टॉप राइट का लर्न का जो बटन है ये दबाता हूँ। तो यहाँ पर इसने इस डॉग को रिकग्नाइज़ करके उसको डॉग आईडी 1 जो है वो असाइन कर दिया है। तो ये डॉग आईडी 1 हमें याद रखना है। जब हम मेक कोड में कोड लिखेंगे तो हमारे को ये डॉग आईडी 1 जो है इसको यूज़ करना होगा।
इस प्रोजेक्ट को बनाने के लिए हमारे को ये Huskylens चाहिए, उसके अलावा एक Microbit चाहिए। ये जो Huskylens है, जब ये Microbit से कनेक्ट करते हैं हम इसको, तो इसको हम आई टू सी सीरियल कम्युनिकेशन में कनेक्ट करते हैं, इसलिए हमें पिन नंबर 19 और 20 चाहिए, जिसकी एक्सेस हमें सीधे Microbit पर नहीं मिलती है। इसलिए हम ये एक ब्रेकआउट बोर्ड यूज़ करेंगे और इस ब्रेकआउट बोर्ड से हमारे को यहाँ पर ये पिन 19 और 20 जो हैं ये मिल जाएंगी। उसके अलावा हम फिर ये एक जो सर्वो मोटर है ये यूज़ कर रहे हैं। आप सिंपल कोई भी मोटर लगा सकते हो। मैंने ये एक रैक एंड पिनियन सिस्टम जो है ये थ्री डी प्रिंट किया था, तो मैं ये यूज़ कर रहा हूँ। इसेंशली ये क्या करता है कि जो सर्वो का रोटेशनल मूवमेंट है वो इस रोटेशनल मूवमेंट को linear movement forward and backward इस पे कन्वर्ट कर देता है। तो मैंने ये बनाकर यहाँ पर सिंपल टेप से ये एक रेड कलर का कार्डबोर्ड जो था ये लगा दिया था to make the door of the door house. तो ये हमारे कंपोनेंट्स हैं। हम इसकी वायरिंग इस तरह से कर रहे हैं कि जो हमारे पास सर्वो से तीन वायर्स आ रहे हैं, जो रेड है वो वीसीसी या वोल्टेज, जो ब्लैक है वो ग्राउंड, और जो तीसरा ऑरेंज है वो ऑरेंज या येलो जो है वो हमारा सिग्नल का वायर है। तो इसको मैं, क्योंकि ये सर्वो ज़्यादा करंट ड्रॉ नहीं करती है, तो मैं इसको डायरेक्टली Microbit से कनेक्ट कर सकता हूँ। तो मैं ब्रेकआउट बोर्ड में सर्वो को मैं वीसीसी पिन से लगा रहा हूँ, ग्राउंड को ग्राउंड की पिन से लगा रहा हूँ। इस पर्टिकुलर मोटर ड्राइवर बोर्ड में ये सारी नीचे ग्राउंड पिन्स हैं, बीच की सारी वोल्टेज की पिन्स हैं, और फिर मोस्ट इंपॉर्टेंट केवल ये जो हमारी सिग्नल पिन है ये है। इस सिग्नल पिन को मैं Microbit के पिन नंबर ज़ीरो पे लगा रहा हूँ। उसके बाद ये जो वायर्स हैं Huskylens के, इनको मैं यहाँ कनेक्टर से कनेक्ट कर रहा हूँ। ये एक ही डायरेक्शन में फ़िट होते हैं। वोल्टेज का जो केबल है वो एक्सट्रीम राइट में है। और ये जो अब हमारे को चार वायर्स यहाँ से मिले, इसमें से जो ब्लू कलर का वायर है वो सीरियल क्लॉक का वायर है एस सी एल। तो मैं उसको यहाँ Microbit में जो पिन 19 होती है वो डिफ़ॉल्ट एस सी एल होती है, तो मैं उसको एस सी एल से कनेक्ट कर रहा हूँ। और ग्रीन वायर को मैं पिन 20 या एस डी ए या सीरियल डेटा से कनेक्ट कर रहा हूँ, और ग्राउंड को मैं किसी भी ग्राउंड पिन से कनेक्ट कर रहा हूँ। इससे जो ये चौथा वायर आ रहा है जो कि Huskylens की वोल्टेज का है, मैं इसको नहीं कनेक्ट कर रहा हूँ क्योंकि हम वोल्टेज यूएसबी से सप्लाई कर रहे हैं Huskylens को। और फिर मैं Microbit को कनेक्ट कर रहा हूँ ब्रेकआउट बोर्ड में। तो ये इसेंशली हमारा सेटअप रहेगा। Huskylens है, है हमारे पास, हमारे पास हमारा Microbit है और हमारे पास servo motor attach to a rack and pinion system है। नेक्स्ट स्टेप पर हम मेक कोड में इसका कोड लिखना सीखते हैं।
तो मैं make code dot Microbit dot org में हूँ, मैंने एक नया प्रोजेक्ट शुरू किया है। Huskylens यूज़ करने के लिए हमें Huskylens का एक्सटेंशन ऐड करना पड़ता है। तो मैं एक्सटेंशंस में जाके Huskylens सर्च कर रहा हूँ और फिर इसका जो एक्सटेंशन है इसको इंस्टॉल कर रहा हूँ। तो अब हमारे को Huskylens के प्रोग्रामिंग ब्लॉक्स मिल गए हैं। तो सबसे पहले Huskylens को हमारे को इनिशियलाइज़ करना होता है कि वो आई टू सी मोड में जो है वो हमारे Microbit से कनेक्ट हो। इसके बाद हमारे को डिफ़ाइन करना पड़ता है ऑन स्टार्ट कि हम एल्गोरिदम कौन सा यूज़ कर रहे हैं। Huskylens में ये सारे एल्गोरिदम्स हैं, face recognition, object recognition etcetera. तो इसमें से हम अभी Object Recognition का एल्गोरिदम यूज़ करने वाले हैं। उसके बाद हम क्या चाहते हैं कि Huskylens जो भी हम डेटा वो गैदर कर रहा है, जब वो किसी ऑब्जेक्ट पे फोकस करेगा और ऑब्जेक्ट को आइडेंटिफाई करेगा, तो वो डेटा वो रिज़ल्ट में सेव कर दे। नेक्स्ट स्टेप पे हमें चेक करना है कि जो भी हम ऑब्जेक्ट रिकग्नाइज़ कर रहे हैं, यहाँ पर dog I D one, Huskylens ने इंडीड उसको लर्न कर लिया है। तो मैं पहले लॉजिक में जाके एक इफ़ का कंडीशनल स्टेटमेंट ला रहा हूँ, if then का कंडीशनल स्टेटमेंट, और मैं फिर ये कमांड ला रहा हूँ कि Huskylens check if I D number one is learn from the result, क्योंकि अगर ये ठीक से रिज़ल्ट में ये I D one learn नहीं हुई है तो बाकी प्रोग्राम नहीं चलेगा, पर अगर ये लर्न हो गई है तब फिर हम चेक कर सकते हैं कि जो भी स्क्रीन पर है वो क्या है। तो इसके लिए मैं फिर एक और लॉजिक में जाके एक if then else का कंडीशनल स्टेटमेंट ला रहा हूँ। फिर मैं यहाँ Huskylens में जाकर ये कमांड ला रहा हूँ कि check if I D number one, frame of I D number one is on the screen from the result. तो ये कमांड जो है वो चेक कर रही है कि क्या स्क्रीन में I D one frame में है कि नहीं है, और अगर है that means कि डॉग आइडेंटिफाई हो गया है, तो हम चाहते हैं कि हमारी सर्वो मोटर जो है डॉग हाउस का दरवाज़ा खोल दे। तो सर्वो चलाने के लिए फिर मुझे सर्वो का एक्सटेंशन यूज़ करना है। तो मैं एक्सटेंशंस में जाके यहाँ सर्वो की लाइब्रेरी ऐड कर रहा हूँ और फिर सर्वो से जाके मैं यहाँ पे कह रहा हूँ कि सेट the angle to 180, यानी कि दरवाज़ा जो है खोल दो। और एल्स अगर ये डॉग जो है वो फ्रेम में नहीं है तो मैं कह रहा हूँ कि इसको बंद कर दो। तो मैं यहाँ ज़ीरो ज़ीरो डिग्री कर रहा हूँ, set angle to zero degree. और मैं ये भी चाहता हूँ कि जब हमारा प्रोग्राम शुरू हो तब भी ऑन स्टार्ट भी सर्वो जो है वो ज़ीरो से शुरू हो, तो मैं यहाँ पर उसको भी इनिशियलाइज़ कर रहा हूँ। इसके बाद हम चाहें तो कोई हम इंडिकेशन अपने Microbit में ऐड कर सकते हैं कि अभी स्टेट क्या है। तो इसके लिए मैं बेसिक में जाके यहाँ पे ये शो स्ट्रिंग ला रहा हूँ और मैं कह रहा हूँ कि अगर हमारा जो दरवाज़ा है वो खुला है तो ओ डिस्प्ले कर देना ओपन, और अगर दरवाज़ा जो है वो बंद है तो सी डिस्प्ले कर देना, यानी क्लोज़। हमारा प्रोग्राम बस इतना ही है। तो मैं एक बार और समझा रहा हूँ कि हम ऑन स्टार्ट पहले सर्वो को इनिशियलाइज़ कर रहे हैं कि वो सर्वो जो पिन नंबर ज़ीरो में अटैच्ड है वो ज़ीरो डिग्री एंगल पर हो। फिर हम Huskylens को इनिशियलाइज़ कर रहे हैं कि वो आई टू सी मोड में हमारे Microbit से कनेक्ट हो। उसके बाद हम डिफ़ाइन कर रहे हैं कि जो एल्गोरिदम यूज़ कर रहे हैं वो Object Recognition वाला एल्गोरिदम है। फिर हम फॉरएवर के लूप में कह रहे हैं कि Huskylens जो है वो जो भी डेटा है उसको लाके रिज़ल्ट में सेव कर दे। फिर हम इंश्योर कर रहे हैं कि जो I D one जो है वो लर्न हो गई है। उसके बाद अगर I D one learn हो गई है तो यहाँ हम नेस्टेड कंडीशनल स्टेटमेंट में चेक कर रहे हैं कि if I D one frame is on screen from the result, तब यानी कि डॉग जो है वो आइडेंटिफाई हो गया है, तो हम कह रहे हैं कि जो सर्वो है उसको 180 डिग्री कर दो। तो सर्वो जो है वो एक रैक एंड पिनियन सिस्टम से अटैच्ड है, तो वो दरवाज़ा खोल देगी। और अगर एल्स हम कह रहे हैं कि अगर dog is not in the frame, यानी Huskylens डॉग को नहीं रिकग्नाइज कर रहा है, तो फिर सर्वो का एंगल ज़ीरो कर दो और rack and pinion system use करते हुए दरवाज़ा बंद हो जाएगा। दरवाज़ा खुला होगा तो हमें ओ Microbit में दिखाई देगा और दरवाज़ा बंद होगा तो हमारे को Microbit में सी दिखाई देगा। नेक्स्ट मैं इस प्रोग्राम को अपने Microbit में ट्रांसफ़र कर रहा हूँ और सेटअप करके हम इसको टेस्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर अभी दरवाज़ा बंद है और सी हमें Microbit में दिख रहा है। जब डॉग आता है तो वो रिकग्नाइज हो जाता है और हमारी सर्वो दरवाज़ा खोल देती है, और अगर डॉग फ्रेम में नहीं होता तो फिर सर्वो जो है वो दरवाज़ा बंद कर देती है और हमें सी का मैसेज मिल जाता है। हम इसको दोबारा टेस्ट कर सकते हैं। हमारा प्रोग्राम ठीक काम कर रहा है। I hope आपको ये AI based Object Recognition का प्रोग्राम पसंद आया और अपनी इमेजिनेशन यूज़ करते हुए आप कई सारे प्रोजेक्ट्स जो है वो बना सकते हो।